हाय फ्रेंड्स, मैं दिलीप shrivastav आज आप लोगों को अपने यूट्यूब चैनल वाईफाई एग्जाम पूरी में स्वागत करता हूं। दोस्तों, लास्ट क्लास तक हम लोगों ने compound interest part वन किया था। आज आप लोग को मैं compound interest part two करा रहा हूं। पार्ट वन में तो आपको बताया था कि कैसे हम लोग उस ट्रिक को यूज करते हैं जो हम लोग के लिए बहुत ही इफेक्टिव होता है। उसी ट्रिक को यूज करते हुए आज आप लोग को पार्ट टू कराएंगे। इसलिए मैं ये बोल रहा हूँ कि आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा, जिसमें आप लोग को उसी ट्रिक को यूज करते हुए हाफ ईयरली और क्वार्टरली मोड में कैसे निकालते हैं चीज़ों को निकाल सिखा देंगे और डिफरेंस भी कैसे निकालते हैं ये भी सिखा दूंगा। तो आज के वीडियो में हाफ ईयरली, क्वार्टरली और डिफरेंस तीन चीज़ों को निकालने सिखाऊंगा और अगली वीडियो बनाऊंगा तो आपको पूरा का पूरा किसी भी तरह का रेट निकालने की आपको बात करें, किसी भी तरह का रेट निकालने की बात करें वो बता दूंगा। और उसके बाद अगले वीडियो में किसी भी तरह का प्रिंसिपल निकालने की बात करें तब भी उसको सिखा दूंगा और उसके बाद मिसलेनियस क्वेश्चन करा दूंगा। मतलब आपको पांच पार्ट में ये पूरा का पूरा compound interest ऐसा मैं करा दूंगा कि compound interest से कोई भी क्वेश्चन आपके पेपर में अगर आए, वो पीटी का हो या मेंस का हो, वो क्वेश्चन नहीं छूटना चाहिए। ये मेरा पूरा दावा है, अगर पूरे के पूरे चीज़ों को सही तरीक़ा से आप उसको देखेंगे तो। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं compound interest part two. जैसे हम लोगों ने मान लो कि एक प्रिंसिपल मैंने ले लिया कि प्रिंसिपल मेरा जो है टेन थाउजेंड है और रेट मेरा है फाइव परसेंट और टाइम मेरा है ढाई साल। और आपके पास पूछा गया फाइंड क्या करना है यहाँ पर, बेटा फाइंड करना है difference between, difference between S I and C I. इसका मतलब हुआ कि चक्रवृद्धि और साधारण ब्याज में अंतर, चक्रवृद्धि और साधारण ब्याज में अंतर। तो आप साधारण और चक्रवृद्धि ब्याज में अंतर कैसे निकालेंगे, ये आपको इस क्वेश्चन में मैं सिखा रहा हूँ कि ये क्वेश्चन है कि प्रिंसिपल आपका टेन थाउजेंड है, रेट आपका है पाँच परसेंट और टाइम है आपका ढाई साल। आपसे कोई पूछे कि ढाई साल में चक्रवृद्धि और साधारण ब्याज में अंतर कैसे निकालते हैं, तो ट्रिक अगर देखते हैं, डायरेक्टली जो ट्रिक देखते हैं वो ट्रिक आपको दो साल में, वो ट्रिक आपको तीन साल में होती है। दो ही ट्रिक आपको बुक में अवेलेबल होते हैं, ढाई साल, साढ़े तीन साल, साढ़े चार साल और पाँच साल का कोई ट्रिक नहीं होता। लेकिन मैं जो आपको सिखाने जा रहा हूँ वो किसी भी टाइम के लिए आप उस compound interest और सिंपल इंटरेस्ट का डिफरेंस निकाल सकते हैं। तो मैं आपको वही तरीका समझा रहा हूँ जो लास्ट क्लास में समझाया था। इसलिए अगर मेरी पहली वीडियो नहीं देखे होंगे तो प्लीज़ मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि सबसे पहले आप मेरा पार्ट वन देखें compound interest का, उसके बाद पार्ट टू पर आएंगे तब आपको समझ में आएगा, क्योंकि मैंने उसमें कुछ स्पेशल ट्रिक सिखाया हूँ।
तो टेन थाउजेंड का आपको निकालना होगा पहले पाँच परसेंट, तो पाँच परसेंट निकालते हैं टेन थाउजेंड का तो फाइव हंड्रेड हो जाता है, और फाइव हंड्रेड का पाँच परसेंट निकालते हैं तो वन हंड्रेड हो जाता है, और वन हंड्रेड का पाँच परसेंट निकालते हैं तो फाइव हो जाता है। अब इसमें ढाई साल के लिए मैं ट्रिक बताया था कि पहला स्टेप में ढाई मतलब फाइव बाई टू होगा, और यहाँ पर टू होगा, और यहाँ पर हाफ होगा। इसकी वैल्यू करते हैं तो ये साढ़े बारह सौ रुपया हो जाएगा, इसकी वैल्यू करते हैं तो टू हंड्रेड हो जाएगा, इसकी वैल्यू करेंगे तो ढाई। तो जो डिफरेंस होता है हम लोग के पास, जो डिफरेंस मतलब अंतर होता है, अंतर मतलब जहाँ भी अंतर बोला गया इसका मतलब आप लोग समझ लेना कि साधारण और चक्रवृद्धि ब्याज के अंतर की ही बात कर रहा होगा। तो अंतर क्या होता है, जो प्रिंसिपल, ये पहला जो इंटरेस्ट मिलता है बेटा वो प्रिंसिपल पर मिला हुआ इंटरेस्ट होता है। तो डिफरेंस का मतलब ही होता है कि जो अलग हो, डिफरेंस का मतलब क्या होता है, जो अलग हो। तो ये जो पहला ब्याज मिला होता है वो साधारण ब्याज हो तब भी उसमें ब्याज मिलेगा प्रिंसिपल का, और compound interest हो मतलब चक्रवृद्धि ब्याज हो तब भी उसमें प्रिंसिपल का इंटरेस्ट मिलेगा। लेकिन डिफरेंस का मतलब होता है कि वो ब्याज जो ना सिंपल इंटरेस्ट में रहा हो ना compound interest, दोनों से अलग रहा हो, मतलब सिंपल और compound interest में जो कॉमन इंटरेस्ट था उससे अलग रहा हो, तो प्रिंसिपल का इंटरेस्ट दोनों में मिलेगा। तो पहला जो इंटरेस्ट आता है बेटा वो प्रिंसिपल का इंटरेस्ट आता है, तो इसको हम लोग छोड़ देंगे कि सिंपल इंटरेस्ट में भी ये इंटरेस्ट मिलेगा और compound interest में ही इंटरेस्ट मिलेगा। अंतर क्या होगा, जो ब्याज का ब्याज होगा। तो compound interest में ही ब्याज का ब्याज मिलता है, मतलब पहला वाला को छोड़कर ये दो जितने भी बचे होंगे सभी को ऐड कर लेंगे। तो ये दो सौ और प्लस टू पॉइंट फाइव इसको ऐड कर लिया हम लोग तो two hundred two, two hundred two point five rupees ये रुपया हो गया। तो आपके पास जो चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर हुआ ये दो सौ दो रुपया पचास पैसा हो गया। चलें एक क्वेश्चन मैं और लेता हूँ, उससे समझ में आ जाएगा आप लोग को कि प्रिंसिपल की वैल्यू आपके पास है, प्रिंसिपल की वैल्यू मान लो ले लो सिक्सटी फोर हंड्रेड और रेट ले लो आप twelve one by two percent और टाइम ले लो आप आ, तीन साल ले लो, और आपको यहाँ भी निकालना है difference between, difference between S I and C I, मतलब चक्रवृद्धि और साधारण ब्याज में अंतर।
तो यहाँ पर भी वही चीज़ निकालना कि साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज में क्या अंतर होगा। तो सिंपल सी बात आपको मैं बताना चाहूँगा कि बहुत ही सिंपल चीज़ें हैं, फिर वही मेथड लगा लेंगे, वो कितने साल का भी टाइम दिया हो। तो ये चौंसठ सौ रुपया हो गया, चौंसठ सौ रुपया, साढ़े बारह परसेंट को हम लोग क्या बोलते हैं, साढ़े बारह परसेंट की अगर जब बात करता है तो इसका फ्रैक्शन हो जाएगा पच्चीस बटा में दो। परसेंटेज को अगर फ्रैक्शन बदलते हैं तो हम लोगों ने सेल्व किया इसको, तो एक बटा सौ से मल्टीप्लाई करते हैं, मतलब परसेंटेज से फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने के लिए वन बाई हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया करते हैं। तो ये चार मतलब एक बटा आठ हो गया। बहुत लोगों को याद भी होना चाहिए कि साढ़े बारह परसेंट का फ्रैक्शनल वैल्यू क्या होती है। तो साढ़े बारह परसेंट की जो फ्रैक्शनल वैल्यू होती है वो वन बाई एट होती है। तो हम लोग ने यहाँ पर पहले वन बाई एट निकालेंगे, तो वन बाई एट देखो जहाँ पर अगर साढ़े बारह पर, जैसे हमें वहाँ पर पाँच परसेंट था तो पाँच परसेंट डायरेक्टली निकालना आसान था, या पाँच परसेंट को भी हम लोग वन बाई ट्वेंटी बोल सकते थे, तो वहाँ पर भी वन बाई ट्वेंटी से भी निकाल सकते थे, आंसर में कोई प्रॉब्लम नहीं आती। तो यहाँ पर आठ सौ रुपया हो गया, फिर इसका वन बाई एट निकाला, फिर सौ रुपया हो गया। अब बेटा फिर इसका वन बाई एट निकाला तो साढ़े बारह रुपया हो गया। मतलब कैसे हुआ, चौंसठ सौ का वन बाई एट का मतलब वन बाई एट ऐसे निकालते हैं, तो ये वैल्यू आठ सौ रुपया हो गई। फिर आपको आठ सौ रुपया का बेटा वन बाई एट निकाला हम मैंने, तो आठ सौ रुपये का जब वन बाई एट निकाला तो सौ रुपया हो गया, और सौ रुपया का वन बाई एट निकाला तो ये साढ़े बारह रुपया हो गया। ऐसे सॉल्व कर लेते हैं, आपको इतना सिंपल सी वैल्यू डायरेक्टली सॉल्व कर सकते हैं आप। अब यहाँ पर तीन साल में क्या होता है, थ्री और ए भी थ्री और ए वन, इसकी वैल्यू हो जाएगी चौबीस सौ, इसकी वैल्यू हो जाएगी आपको तीन सौ और इसकी वैल्यू हो जाएगी ट्वेल्व पॉइंट फाइव। तो अंतर जो आपके पास आएगा, अंतर मतलब जो डिफरेंस आएगा सिंपल और compound interest का, वो पहला को छोड़ देंगे तो ये तीन सौ हो गया प्लस ये साढ़े बारह रुपया हो गया, मतलब तीन सौ बारह रुपया पचास पैसा आपका अंतर हो गया। तो इस प्रकार हम लोगों ने देख लिया कि सिंपल और compound interest का अंतर कैसे निकालेंगे। ये चार्ट कहाँ से लिख रहा हूँ बेटा, पहले वीडियो में आप जाओगे तो पूरा का पूरा चार्ट लिखा हुआ है पाँच साल तक का। उसमें चार्ट आपको मिलेगा डेढ़ साल, मिलेगा दो साल, मिलेगा ढाई साल, मिलेगा तीन साल, मिलेगा चार साल, मिलेगा पाँच साल। ये पाँच पाँच जो है छः छः चार्ट बनाकर लिखा हूँ पाँच साल तक के लिए। उसे एक बार जरूर देख लीजिएगा पार्ट वन में जाकर मैंने compound interest का। अब दूसरा क्वेश्चन लेते हैं कि अमाउंट कैसे निकालते हैं। मान लो कि ये मैं तो आपको डिफरेंस दिखा दिया सिखाने, और अमाउंट निकालने सिखा रहा हूँ, फिर हाफ ईयरली या क्वार्टरली सिखाऊंगा। मान कर चलो कि आपके पास तीसरा नंबर क्वेश्चन हो गया मेरा कि आपके पास प्रिंसिपल की वैल्यू दी हुई है, प्रिंसिपल की वैल्यू दे दी गई है आपको टेन थाउजेंड, सिंपल सा ले लो टेन थाउजेंड है, रेट आपके पास दस परसेंट है और आपके पास टाइम जो है बेटा, टाइम दिया है ढाई साल, और निकालना है कि अमाउंट क्या होगा।
अमाउंट मतलब मिश्रधन जिसको बोलते हैं, मिश्रधन क्या होगा, मतलब मूलधन दिया हुआ है। पी का मतलब बेटा मूलधन होता है और इसका मतलब दर होता है और इसका मतलब समय होता है, ठीक है। तो आपके पास प्रिंसिपल दिया हुआ है, दर दिया हुआ और समय दिया हुआ, निकालना है मिश्रधन कैसे निकालते हैं। तो अमाउंट मतलब मिश्रधन बराबर होता है पी प्लस इंटरेस्ट, मतलब प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट को अगर ऐड करते हैं बेटा तो हम लोग के पास मूलधन मिश्रधन आ जाता है। एक और फार्मूला होता है, अमाउंट की फार्मूला जानते हैं तो P one plus R upon hundred की पावर टी। तो एक ये भी फार्मूला, ये तो अमाउंट का एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट का फार्मूला है, उसमें सिंपल इंटरेस्ट होगा तब भी निकलेगा, COMPOUND INTEREST होगा तब भी निकलेगा। ये बहुत ही कॉमन फार्मूला है और ये फार्मूला केवल और केवल COMPOUND INTEREST वाले टॉपिक में होगा। तो हम लोग इस बेसिक कॉन्सेप्ट को यूज करते हैं। अमाउंट मिश्रधन वही पार्ट होता है, मतलब जो आपने पैसा लगाया था उसके ऊपर जितना इंटरेस्ट मिला उस वैल्यू को अगर ऐड कर लेते हैं तो अमाउंट बन जाता है। तो अमाउंट हम लोग निकालने सीखे प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट से। अब देखिए पहले हम लोग इंटरेस्ट निकालेंगे तो बेटा टेन थाउजेंड का, टेन थाउजेंड का आपका दस परसेंट है, तो दस परसेंट निकालोगे आपका तो आपके पास दस परसेंट इसका हज़ार होगा। इसका फिर से आप दस परसेंट निकालोगे तो इसका दस परसेंट निकालोगे तो सौ होगा और इसका दस परसेंट निकालोगे तो दस होगा। आपको टाइम तीन साल ही दिया हुआ है तो टाइम ढाई साल है, तो ढाई साल में पहला फाइव बाई टू होता है और ये टू होता है और ये हाफ होता है। ये वैल्यू हो गई ढाई हज़ार और ये वैल्यू हो गई दो सौ, ये वैल्यू हो गई पाँच। तो टोटल COMPOUND INTEREST जोड़ लोगे तो पच्चीस दो सत्ताईस सौ पाँच, सत्ताईस सौ पाँच COMPOUND INTEREST हो गया। और अमाउंट के लिए बताया था कि प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट कर लोगे, इसका मतलब प्रिंसिपल की वैल्यू हम लोग के पास टेन थाउजेंड थी और उसका जो इंटरेस्ट मिला वो सत्ताईस सौ पाँच रुपया मिला। इनको अगर ऐड कर लिया हम लोगों ने तो मेरा बारह हज़ार सात सौ पाँच रुपया बना, बारह हज़ार सात सौ पाँच रुपया अमाउंट बना। तो हम लोग इस प्रकार ये भी देख लिए कि अमाउंट कैसे निकालेंगे, वो ढाई साल का टाइम रहा हो या तीन साल का टाइम रहा हो या चार साल का, बस सिंपल सी बात है। इस तरह मेथड से हम लोग इंटरेस्ट निकाल लेंगे और इंटरेस्ट निकालने के बाद क्या करेंगे, प्रिंसिपल में उस इंटरेस्ट को जोड़ देंगे तो अमाउंट बन जाएगा। और वैसे अगर मेथड लगाते पावर टी वाला तो ढाई साल तो निकालने में ऐसे भी आपको दिक्कत होता कि पावर अगर टू लिखते हो तो सॉल्व कर लेते हो, पावर थ्री लिखोगे तो सॉल्व कर लोगे, लेकिन पावर डेढ़ जब हो, पावर ढाई हो तो उसे सॉल्व करने में आपको दिक्कतें आएँगी। इसलिए सबसे बेस्ट मेथड आपका यही होगा जो COMPOUND INTEREST निकालना हो या अमाउंट निकालना हो या डिफरेंस निकालना हो, इससे तीनों पार्ट निकल जा रहे हैं। अगर डिफरेंस आपसे कोई पूछे, हो गया। अगर मैं आपसे बोलूं कि कम ढाई साल में कंपाउंड और सिंपल इंटरेस्ट का डिफरेंस क्या होगा, तो आप सीधे सीधे बोलोगे कि डिफरेंस क्या होगा, दो सौ पाँच रुपया होगा। आप अगर डिफरेंस निकालने की बात करता हो, मान लो कि यहाँ पर मैंने एक दे दिया डिफरेंस निकालने के लिए, तो बेटा जब डिफरेंस निकालना हो तो डिफरेंस क्या होगा, डिफरेंस की वैल्यू जो होगी, अंतर निकालना होगा, तो दो सौ प्लस पाँच, दो सौ पाँच रुपया हो जाएगा। तो इससे आपने अमाउंट भी निकालने सीख लिया, इससे आपने compound interest भी निकालना सीख लिया और इससे आपने डिफरेंस निकालना भी सीख लिया। मतलब तीनों के तीनों चीज़ यहाँ पर बहुत आसानी से आप निकाल सकते हो। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार की तरफ। हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर चार, क्वेश्चन नंबर चार में चलते हैं। आपको अगर आपको इंटरेस्ट या डिफरेंस या अमाउंट, इंटरेस्ट या डिफरेंस या अमाउंट, अगर इंटरेस्ट जो है तीन तरीका से ऐड होता है। एक तो एनुअल मोड में ऐड होता है जो कि हम लोगों ने पढ़ रहे हैं, एक होता है क्वार्टरली मोड, मतलब हर तीन महीना पर कोई ब्याज लेने आ जाता है कि हर भाई मुझे ब्याज हर तीन महीना पर चुकाओगे, या एक होता है हाफ ईयरली मोड, मतलब ब्याज की राशि हर छः महीना के बाद आप चुकाओगे। तो मान लो कि मैंने प्रिंसिपल, प्रिंसिपल ले लिया कि चौंसठ सौ रुपया मेरा है, और बेटा रेट ले लिया मैंने आपको साढ़े बारह परसेंट, और टाइम ले लिया मैंने आपके पास, टाइम ले लिया डेढ़ साल, डेढ़ साल, और यहाँ पर लिखा रहेगा if the interest being calculated, calculated quarterly, मतलब यदि चक्रवृद्धि ब्याज हाफ ईयरली कर ले, the interest being calculated half yearly, यदि चक्रवृद्धि ब्याज ब्याज छमाही जुटता हो, चक्रवृद्धि ब्याज जो है छमाही जुट रहा है, मतलब हाफ ईयरली का मतलब होता है छमाही या प्रत्येक छः महीना पर जोड़ना, ये भी बोला जाता है। तो ये एनुअली जोड़ता हो तो साल में एक बार इंटरेस्ट लगता है, लेकिन जब हाफ ईयरली की जब बात करता है इसका मतलब साल में दो बार होगा। तो इसे हम लोग क्या करते हैं, तो ध्यान देना, मैं जो बताने जा रहा हूँ उसको पूरा अच्छे तरीका से सीखना कि रेट को जब हाफ ईयरली, अगर हाफ ईयरली होगा, हाफ ईयरली होगा तो बेटा रेट को दो से डिवाइड करोगे और टाइम को दो से मल्टीप्लाई करोगे। ये चीज़ों आपको सीखना पड़ेगा कि अगर रेट जो है हाफ ईयरली जुट रहा हो, अगर इंटरेस्ट आपका हाफ ईयरली जुट रहा हो तो रेट में आप दो से डिवाइड करोगे और टाइम को दो से आप मल्टीप्लाई करोगे, और कुछ नहीं करना है। तो इसके बिहाफ पर हम लोगों को रेट क्या हो जाएगा, रेट आपके पास क्या साढ़े बारह परसेंट है, साढ़े बारह परसेंट का फ्रैक्शन क्या था, एक बटा आठ। तो रेट अगर एक बटा आठ था, इसमें हम लोगों ने दो से डिवाइड कर दिया, तो एक बटा आठ में एक बटा दो से डिवाइड किया तो एक बटा सोलह हो गया। और टाइम क्या था, डेढ़ साल था। तो बेटा डेढ़ साल को अगर आप दो से मल्टीप्लाई करते हो तो आपका तीन साल बन जाएगा। तो टाइम के रूप में तीन आ गया और रेट के रूप में एक बटा सोलह आ गया फ्रैक्शन वैल्यू। तो उसी प्रकार हम लोगों ने निकाल देंगे। अब कैसे निकालेंगे ये देखो, रेट वन बाई हो जाएगा, तो ये चौंसठ सौ रुपया का, चौंसठ सौ रुपया का एक बटा सोलह निकालोगे बेटा तो चार सौ रुपया आ जाएगा। और इसका फिर से एक बटा सोलह निकालोगे तो पच्चीस आ जाएगा। और इसका एक बटा सोलह फिर से निकालोगे तो सोलह एक कम सोलह, सोलह के बाद कितना बचा, निकल गया नौ, सोलह पाँच अस्सी, दस, सोलह छः के छियानवे, छियानवे चार, सोलह दूना के बत्तीस, सोलह पाँच अस्सी, तो बहुत बड़ा आ गया। तो इसमें क्या करेंगे, पॉइंट हम लोग ने दे दिया यहाँ से one point five six two five. तो बेटा यहाँ पर आपके पास अगर टाइम क्या होगा, थ्री, तीन साल, तो थ्री थ्री वन का मल्टीप्लाई करोगे, ठीक है। तो इसमें आपका ये वैल्यू हो गई, ये बारह सौ रुपया हो गया, और ये हो गया पचहत्तर रुपया, और ये हो गया one point five six two five. देखो रेट हम लोग के पास वन बाई एट था, उसका हाफ कर दिया तो वन बाई सोलह हो गया। टाइम डेढ़ साल था, उसको डबल कर दिया, तीन साल हो गया। तो तीन साल में मेथड क्या होगा, थ्री थ्री वन लगेगा। तो वन बाई सोलह निकाले चार सौ, चार सौ, फिर चार सौ का एक बटा सोलह निकाले पच्चीस, और फिर पच्चीस का एक बटा सोलह निकाले one point five six two five. अब इसमें क्या होगा, अगर आपके पास देखो, अगर आपको Combpound Interest निकालना हो तो आपने बारह सौ रुपया को, पचहत्तर रुपया को और one point five six two five को जोड़ लोगे तो बारह सौ पचहत्तर एक छिहत्तर, तो बारह सौ छिहत्तर point five six two five हो गया। अगर बेटा आपको डिफरेंस निकालना हो, अंतर निकालना हो, तो ये पचहत्तर रुपया को one point five six two five को और जोड़ के दोगे तो seventy six point five six two five हो गया। बेटा अगर आपके पास अमाउंट निकालना हो तो प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट होता है, प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट होता है, तो प्रिंसिपल की वैल्यू चौंसठ सौ रुपया है और इंटरेस्ट की वैल्यू जो आपके पास आ गई वो बारह सौ छिहत्तर point five six two five आ गई। इसको जोड़ लिया, <clears throat> चौंसठ सौ और बारह सौ जोड़ लोगे तो सेवेंटी सिक्स हंड्रेड हो जाएगा, seventy six, seventy six point five six two five हो गया। देखो चौंसठ सौ में बारह सौ जोड़ लोगे तो सेवेंटी सिक्स हो जाएगा, सेवेंटी सिक्स छिहत्तर point five six two five हो गया। मतलब इस प्रकार आपने अमाउंट निकालना भी सीख लिया, इस प्रकार आपने डिफरेंस निकालना भी सीख लिया और इस प्रकार आपने डिफरेंस निकालना भी सीख लिया।
अब हम लोग चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। एक बार क्वार्टरली निकालना सिखा दे रहा हूँ, ये एक क्वेश्चन इस पर और ले रहा हूँ जिससे कि आप लोगों को कोई दिक्कत ना आने पाए। भाई बोर्ड टेम्प्रोरी व्यवस्था किया हूँ बोर्ड का रखने का, इसलिए बोर्ड जो है बीच बीच में ये गिर जाया करता है। अब क्या किया जाए। देखो अगला क्वेश्चन आपको लेता हूँ, क्वेश्चन नंबर फाइव हम लोग के पास है। आज का क्वेश्चन नंबर फाइव है। इसीलिए मैं बोलता हूँ कि देखो वीडियो रिकॉर्ड करना, शूट करना बहुत ही टफ काम है। अपने आप को पहले तो माइंड प्रिपेयर करना, और भी किसी भी टाइम पर माइंड प्रिपेयर करना कि वीडियो बनानी है, फिर उसको अपलोड करना, फिर सिस्टम को सेट करना, बेटा बहुत टफ काम है। इसलिए मैं बोलता हूँ कि आप लोग इतना परिश्रम अगर आप लोगों के लिए करता हूँ तो आप लोग भी थोड़ा से मेरी हेल्प कर सकते हैं कि वीडियो को जो है सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें और लाइक भी ज़रूर करें, जिससे मुझे हौसला मेरा बना रहेगा कि हाँ मैं वीडियो हमेशा बनाते रहूँ। तो और कुछ नहीं आप लोगों से मांग रहा हूँ, बस यही बोल रहा हूँ कि इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। आप अगर वीडियो को देखते हैं तो प्लीज़ अगर, अगर अच्छा लगता हो तो लाइक करें, अगर अच्छा नहीं लगता तो उसको डिसलाइक कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। और शेयर भी करो, जिससे कि मैं कोशिश कर रहा हूँ कि कुछ आने वाले समय में मैं लाइव आपके पास आऊँ, जिससे कि आप सीधे सीधे मुझसे डाउट भी पूछ सकते हैं। अभी भी डाउट पूछ सकते हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट डाल दीजिएगा, मैं उसका फिर क्लियर कर सकता हूँ। डाउट तो अभी पूछ सकते हैं, लेकिन उस समय जो है मैं आपको उसी मतलब इमीडिएटली डाउट बता दिया करूँगा। अब यहाँ पर आपके पास प्रिंसिपल की वैल्यू बेटा मैंने ले लिया टेन थाउजेंड, ठीक है, टेन थाउजेंड ले लिया, और रेट ले लिया मैंने चार परसेंट, और आपके पास टाइम ले लिया मैंने वन ईयर। और यहाँ पर लिखा गया if the interest being calculated, if the interest being calculated quarterly, अगर क्वार्टरली मतलब चक्रवृद्धि ब्याज तिमाही जुड़ता हो, इसका मतलब है ब्याज तिमाही जुड़ता हो, ब्याज तिमाही जुड़ता हो। अगर ब्याज की राशि आपको तिमाही जुड़ता है, मतलब हर तीन महीना के बाद वो बंदा आपसे ब्याज लेने आ जाएगा, तो उस केसेस में हम लोग करेंगे क्या कि रेट को चार से बेटा डिवाइड कर देंगे और टाइम को चार से मल्टीप्लाई कर देंगे, बस कुछ नहीं करना है। रेट को चार से डिवाइड कर देंगे और टाइम को चार से मल्टीप्लाई कर देंगे, उसके बाद जो मेथड सिखाया था वो ऐसे ही सॉल्व कर लेंगे। तो रेट में क्या करेंगे, चार से डिवाइड, टाइम में चार से मल्टीप्लाई करेंगे। आगे चलते हैं, अब कैसे निकलता है क्वेश्चन।
अब ये देखिए कि यही आपके पास आप ये हो गया टेन थाउजेंड। अब रेट क्या हो जाएगा, रेट अगर यहाँ पर आप देखोगे तो चार डिवाइड बाई चार हो जाएगा, मतलब एक परसेंट, और टाइम क्या हो जाएगा वन इंटू फोर कर लोगे तो फोर ईयर। अब फोर वाला मेथड लगा दोगे, अब इसका एक परसेंट निकालेंगे तो बेटा एक परसेंट जब निकालेंगे तो इसका एक परसेंट की वैल्यू क्या हो जाएगी, सौ हो जाएगी। फिर इसका एक परसेंट निकालेंगे, इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, एक हो जाएगी। फिर एक का एक परसेंट निकालेंगे तो पॉइंट जीरो वन हो जाएगा, और इसका फिर वन परसेंट निकालेंगे तो point zero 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 one हो जाएगा। चार साल में आपको मैंने सिखाया था कि चार साल में पहले चार बार इंटरेस्ट निकालोगे, तो पहले चार बार इंटरेस्ट निकाले, इसका एक, इसका एक परसेंट निकालेंगे सौ आ गया, फिर इसका एक परसेंट निकालेंगे सौ का एक परसेंट वन हो गया, एक का एक परसेंट निकालेंगे पॉइंट जीरो वन हो गया, और पॉइंट जीरो वन का एक परसेंट निकालेंगे इतना होगा। चार साल में आपको सिखाया था कि फोर सिक्स फोर वन आपका होगा। जो लोग मैं बार बार बोलता हूँ कि जिन लोगों को नहीं मालूम ये कोड, मैं आपको पार्ट वन में ज़रूर सिखाया हूँ, पूरा का पूरा चीज़ सिखाया हूँ कि क्या होता है। बेटा ये फोर हंड्रेड हो गया, ये हो गया सिक्स, ये हो गया सिक्स, ए ये हो गया और ये हो गया जीरो जीरो वन। अगर आपके पास compound interest निकालना हो तो compound interest क्या हो जाएगा, four hundred plus six plus zero four plus zero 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 one point है। इसको सॉल्व कर लिए तो चार सौ छः रुपया तो पूरा पूरा हो गया, उसके बाद जीरो वन जीरो वन होगा। अगर बेटा आपको डिफरेंस निकालना हो कि सिंपल और compound interest में डिफरेंस क्या हो, तो ये तीन राशि होगी। डिफरेंस के रूप में क्या होगी, ये तीन राशि होगी। तो ये सिक्स हो जाएगी, ये जीरो पॉइंट फोर हो जाएगी और ये point zero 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 one हो जाएगी। इसको सॉल्व कर लोगे तो six point zero four zero one, यहाँ भी गलत हो गया, जीरो फोर जीरो वन होगा, यहाँ पर जीरो फोर जीरो वन होगा। बेटा अमाउंट की बात करते हैं तो प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट होगा, तो प्रिंसिपल की राशि कितनी है, दस हज़ार है, और इंटरेस्ट की राशि कितनी आ गई, चार सौ छः point zero four zero one. तो इसको अगर हम लोग जोड़ देते हैं तो दस हज़ार चार सौ छः point zero four zero one हो गई। तो देखो इससे हम लोग ने compound interest में डिफरेंस निकालना भी सीख लिया और अमाउंट निकालना भी सीख लिया और इंटरेस्ट भी निकालना सीख लिया। ये चार चीज़ें आप लोग को मैंने सिखा दिया कि कैसे निकालते हैं किसी भी चीज़ों को। बस आपको ये कोड याद होना चाहिए। अगर ये आपके पास कोड याद हो ना डिफरेंस निकालने में प्रॉब्लम होगी, ना ही आपको अमाउंट निकालने में प्रॉब्लम होगी, ना ही आपको Difference between simple and compound interest निकालने में प्रॉब्लम होगी। इसमें कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है, इसलिए मैं ये बोल रहा हूँ, हमेशा बार बार बोल रहा हूँ कि जाकर पार्ट वन को देखिएगा, जिससे आपको ये कोड मालूम हो जाएगा। तो क्वार्टरली समझा दिया, क्वार्टरली में क्या करना है, रेट को चार से डिवाइड करना है, टाइम को दो से मल्टीप्लाई करना है। हाफ ईयरली में क्या करना है, रेट को दो से डिवाइड करना है और टाइम को दो से मल्टीप्लाई करना है। तो ये आपके पास पांच क्वेश्चन आज हो गया, जिसमें कि आपको ये सिखा दिया मैंने कि क्या क्या निकालना है। अब बेटा अगली क्लास में हम लोगों ने ये सीखना होगा कि अगली क्लास में ये सीखना होगा कि हम लोगों को रेट कैसे निकालना हो, किसी भी सिचुएशन में रेट कैसे निकालना हो। तो कम से कम नियर अबाउट उसमें आप लोगों को पांच मेथड होते हैं, पांच मतलब वेरिएशन होता है, पांच वेरिएशन से रेट निकालने होता है। तो पांचों वेरिएशन का रेट निकालने सिखा दूंगा। मान लो कि आपको प्रिंसिपल दिया हो और अमाउंट दिया हो तो रेट कैसे निकालोगे। अगर आपके पास अमाउंट अमाउंट ही दिया हो तो रेट कैसे निकालोगे। आपके पास अगर इंटरेस्ट इंटरेस्ट दिया हो तो रेट कैसे निकालोगे। आपके पास चार गुना छः गुना दे दिया है कि चार गुना हो गया छः गुना हो गया तो रेट कैसे निकालेंगे। मतलब जितने भी सिचुएशन बेटा होते हैं उन सारे तरीका में रेट कैसे निकालते हैं उन चीज़ों को मैं आपको सिखाऊंगा अगली क्लासेस में। मतलब पार्ट थ्री में मेरा जो है रेट निकालने का सिस्टम आएगा। तो बस मैं ये बोलूँगा कि मेरे वीडियो को प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कराइए, जिससे कि मैं आपको जल्द से जल्द जो है लाइव क्लास में आ सकूँ। Thank you.